आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, so the problem is that एक ए मैट्रिसेस हमें गिवन है तो देन हमारा थ्री ए जो होगा माइनस थ्री ए वो इसके इक्वल होगा, ये हमें बताना है। ओके, अगर ए हमारा ये है तो थ्री ए हमारा ऐसा दिखेगा, ये हमें शो करना है। So let start the solution. So A हमें गिवन है, सॉरी माइनस थ्री ए, ठीक है, ए हमें गिवन है दैट वो है one two minus two and four. So हमें पता है अगर हमें किसी मैट्रिसेस, अगर मेरे पास कोई ए मैट्रिसेस हो, ठीक है, और वो उसका कोई भी ऑर्डर हो, अगर उसके एलिमेंट हो ए बी सी और डी, सो अगर मैं के ए निकालूं दैट उसको किसी एलिमेंट से मल्टीप्लाई करूँ, किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करूँ, तो सारे एलिमेंट जो हैं उसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो जाते हैं, ठीक है, के सी एंड के डी। सो क्लियरली यहाँ पे मेरे पास क्या, अगर ए मेरे पास गिवन है उसमें थ्री ए निकालूं तो वो मेरे पास क्या होगा, दैट सारे एलिमेंट थ्री से मल्टीप्लाई होंगे, तो वन की थ्री में मल्टीप्लाई करूंगी तो थ्री, टू की थ्री में मल्टीप्लाई करूंगी तो सिक्स हुआ, एंड यहाँ पे माइनस टू है उसमें हम थ्री मल्टीप्लाई कराएंगे तो दैट वो मेरे पास हो जाएगा माइनस सिक्स, एंड यहाँ पे फोर की मैं थ्री में मल्टीप्लाई करूंगी तो ये हुआ ट्वेल्व। सो ये तो हमने निकाला थ्री ए, बट मुझे क्या चाहिए माइनस थ्री ए। सो क्या होता है अगर हम माइनस से मल्टीप्लाई करवाते हैं तो सारे जो एलिमेंट हैं वो हमारे नेगेटिव से मल्टीप्लाई हो जाते हैं। ओके, सो क्लियरली अगर मैं माइनस थ्री ए निकालूँ यहाँ से, सो इस मैट्रिसेस के रूल के अकॉर्डिंग मेरा हर एक एलिमेंट जो है नेगेटिव से मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये थ्री से जो बन जाएगा वो बन जाएगा माइनस थ्री, ये सिक्स से बन जाएगा माइनस सिक्स, या माइनस सिक्स और माइनस से मल्टीप्लाई करूँगी तो माइनस माइनस की मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस हो जाता है, ठीक है, तो प्लस सिक्स हो जाएगा, एंड ये ट्वेल्व से हो जाएगा मेरे पास minus twelve. Okay, so clearly हमें ए मिला हुआ था और कहा था थ्री ए हमारा ऐसा होगा और हमारा सेम वैसा ही निकल के आ रखा है, ठीक है। सो क्लियरली यही हमारा क्या हुआ, फाइनल आंसर हुआ। Okay, thank you.
Class six से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।